अगर आप भी सोच रहे हो कि आपने हेल्थ केयर में जॉब लेनी है या उसके रिगार्डिंग पढ़ाई करनी है, ये वीडियो आपके बहुत काम आएगी। ये तो आपको पता है कि यार ज़्यादातर जो लोग इंडिया से आते हैं वो एक फील्ड को बहुत ज़्यादा टारगेट करने लगते हैं जब उनको पता चलता है कि इसमें बहुत फ़ायदा है, जिसमें बहुत पैसा है या फिर इसमें पीआर है। ये बड़ी कॉमन सी चीज़ है, इसमें कुछ गलत नहीं है, बट गलत तब होता है जब आपको आपकी एक्सपेक्टेशन के हिसाब से रिजल्ट नहीं मिल पाती। हो सकता है कि आप किसी से इंस्पायर हुए हो, हो सकता है कि आपको पैशन हो, बट उस टाइम पे पर्सन काफ़ी हर्ट होता है जब उसको वो मिल नहीं पाता वो जो चाहता है। एक सिंपल सी थ्योरी है लाइफ की। तो अभी आप सभी हेल्थ केयर के बारे में सोच रहे हो क्योंकि आपको वीडियोस में शो हो रहा है, मैंने भी बताया, किसी और ने भी बताया होगा, एंड ऐसे ही वही इमिग्रेशन मिनिस्टर भी ऐसा ही हाईलाइट कर रहे हैं। तो बट यहाँ पे आप कुछ मिस्टेक्स कर सकते हो अगर आप पूरा डिटेल में चेक नहीं करते। सबसे पहले आपको चेक करना पड़ेगा हेल्थ केयर में कि कौन से जॉब टाइटल आपकी मदद कर सकते हैं पीआर में। मान लो कि आप किसी प्रोविंस की पीएनपी को टारगेट कर रहे हो, ज़्यादातर प्रोविंसेस ने बताया हुआ है कि हेल्थ केयर में इतना मैटर नहीं करता, बट आपको चेक करना पड़ेगा कि जो आपका जॉब टाइटल है, जो आपका नॉक कोड है, क्या वो उस पीएनपी में एलिजिबल है, क्या वो एआईपी में एलिजिबल है। कुछ प्रोग्राम में मैटर नहीं करता क्योंकि आप हेल्थ केयर में कर रहे हो, बट आपको वो चेक करना पड़ेगा। डिटेल में बताया हुआ है कि हर एक जॉब का नॉक कोड है, आपका टाइटल डिसाइड नहीं करता नॉक कोड क्या है, आपकी ड्यूटीज़ डिसाइड करेंगी। एंड हर एक नॉक कोड की ना ड्यूटीज़ है हर एक जॉब टाइटल की। अगर वो ड्यूटीज़ आपके एम्प्लॉयमेंट लेटर पे नहीं है तो उस नॉक कोड को नहीं क्लेम कर सकते। आपकी ड्यूटीज़ डिसाइड करते हैं कौन सा आपका नॉक कोड है। ऐसा नहीं है कि आपने अपने मैनेजर से लिखवा लिया तो वो आपका नॉक कोड बन जाएगा, उसको डिटेल में आपको चेक करना ही पड़ेगा, अदरवाइज़ आप कोई ना कोई मिस्टेक कर दोगे। पहले तो ये आइडेंटिफाई करना है कि वो नॉक कोड के लिए कोई ऐसी रिक्वायरमेंट तो नहीं कि जो आप मीट नहीं कर पा रहे। हो सकता है कि उसके लिए डिग्री चाहिए, हो सकता है उसके लिए कोई डिप्लोमा चाहिए। अगर आप उन रिक्वायरमेंट्स को कंप्लीट नहीं कर रहे, पहली बात तो ये है कि आपको वो जॉब नहीं मिल पाएगी। जैसे कि मैंने सिविल इंजीनियरिंग का दो साल का डिप्लोमा किया है, अगर मैं कहूँ कि मुझे कोई हेल्थ केयर में मैनेजर बना दे, कैसे कोई बना देगा? मुझे उस फील्ड के बारे में कुछ नहीं पता, तो मुझे कोई हायर नहीं करेगा। अगर एम्प्लॉयर हायर कर रहा है, वो रिक्वायरमेंट्स मेरी पीआर एप्लीकेशन में तो प्रॉब्लम नहीं लेकर आएंगी। ये भी आपको चेक करना पड़ता है। सिर्फ आप ऐसे अज्यूम नहीं कर सकते कि आपको जॉब मिल जाएगी एंड आपको पीआर हो जाएगी। बहुत लोग बिना सर्च किए डिसीजन बना लेते हैं, देन बाद में उनको प्रॉब्लम्स आती हैं। जैसे कि Nova Scotia में लोग काफ़ी मूव करे थे, हर एक की पीआर नहीं हो पाई कुछ रीज़न की वजह से। कई बारी होता है कि इमिग्रेशन के रूल्स चेंज हो गए, वो केस अलग है, बट कई बारी कोई रिक्वायरमेंट ही नहीं चेक करता है, यही फाइंड आउट नहीं करता कि वहाँ पे जाके उनको उनके फील्ड में जॉब मिलेगी या नहीं मिलेगी, ना का वहाँ पे स्कोप है। तो आपको प्रॉपर प्लानिंग के साथ चलना पड़ेगा। अगर आप इंडिया से अभी आने की कोशिश कर रहे हो तो आपको पता लगेगा कि वो कोर्स आपको कौन से कॉलेज या यूनिवर्सिटी में मिल सकता है, कौन सी प्रोविंस में मिल सकता है, एंड उस प्रोविंस में कौन सा पीआर प्रोग्राम है। तो ये फैक्टर्स आपको साथ साथ कंसिडर करने पड़ेंगे। इतना डिटेल में शायद ही आपको कोई बताए, बट मैं आपको बता रहा हूँ अपने एक्सपीरियंस से। मैंने कुछ गलतियाँ करी हैं, मैंने अपने बाकी दोस्तों से सीखा है, तो फिर ना एक एक्सपीरियंस हो जाता है, वही मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ।
एंड जिस फील्ड के रिगार्डिंग आपका पैशन है उसमें आपकी ग्रोथ होने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं, आप अच्छा उसमें अर्न कर सकते हो, एक अच्छी पोजीशन पे आप आ सकते हो। तो वो तो इसके रिगार्डिंग आप नॉलेज हमेशा गेन करते रहो, हमेशा नॉलेज गेन करनी चाहिए। बट इमिग्रेशन की नज़रों में आपको चेक करना पड़ेगा कि कौन से फील्ड की डिमांड है। कुछ टाइम बाद पता क्या होगा, चाहे आप नोटिस कर लेना, हेल्थ केयर, आज हेल्थ केयर के बारे में डिस्कशन तो बहुत हो रही है, बट एक पॉइंट पे वो लिस्ट को इतना स्मॉल भी कर सकते हैं कि भाई हमें सिर्फ इन्हीं पोजीशन वाले, यही पोजीशन वाले लोग चाहिए। ऐसा नहीं है कि हर एक पोजीशन एलिजिबल है, क्योंकि उनको नंबर्स को कंट्रोल करना है। जैसे जैसे एक पोजीशन के लिए लोग बढ़ेंगे, उनकी एप्लीकेशंस बढ़ेंगी, तो फिर हो सकता है कि वो अफेक्ट करें, अनलेस कि उनका टारगेट है कि, कि ट्वेंटी थर्टी तक उनको इतने लोग चाहिए हेल्थ केयर में, वो बात अलग है। बट ऐसे केसेस एट वन पॉइंट आपको देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि ये काफ़ी चीज़ें मैटर करती हैं कि नंबर्स ही हैं जो इस वर्ल्ड को रूल कर रहे हैं, चाहे आपके बैंक अकाउंट के नंबर्स हो गए, चाहे इस जॉब मार्केट के नंबर्स हो गए। तो है ना, इस गेम को समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। इंडीड आपके लिए एक बड़ी ऐप रहेगी, वहाँ पे आप फाइंड आउट कर सकते हो, जॉब की रिक्वायरमेंट्स को चेक कर सकते हो। बट हमेशा जब भी किसी जॉब के बारे में आपको मेक श्योर करना है, कोई रूल के बारे में चेक करना है, हमेशा आप Canada की वेबसाइट पे इंफॉर्मेशन देखो। सोशल मीडिया पे क्या होता है कि मान लो आज मैंने वीडियो बनाई है, आप दो साल बाद मेरी वीडियो देख रहे हो, उस टाइम डिफरेंस होगा इन्फॉर्मेशन में, क्योंकि कुछ ना कुछ चेंजेस आते रहते हैं। तो हमेशा जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है Canada की वेबसाइट पे चेक किया करो, किसी और सोर्स पे मत किया करो, वहाँ पे कभी कोई ना कोई प्रॉब्लम आ जाती है। तो अगर हेल्थ केयर के बारे में डिसाइड किया है, अच्छी बात है, आप एक अच्छे फील्ड में जा रहे हो, आप हेल्थ केयर में काम कर रहे हो, लोगों की आप हेल्प करोगे, Canada का हेल्थ केयर तो काफ़ी इंप्रूव होने वाला है, तो बहुत बड़ी आपकी सपोर्ट होगी इस कंट्री में। इसकी थोड़ी सी समरी बनाई तो ये बनेगी, कौन सी रिक्वायरमेंट्स को कंप्लीट कर पा रहे हो, कौन सी जॉब आपको मिल सकती है, वो जॉब उस पीआर प्रोग्राम में एलिजिबल होगी या नहीं। अगर अभी सोचा नहीं है कि कौन सा कोर्स करना है तो आप चेक कर सकते हो कि कौन से जॉब टाइटल के हिसाब से आप कोर्स डिसाइड कर सकते हो। फिर कॉलेज की वेबसाइट पे जा सकते हो, या फिर आप यूनिवर्सिटी चेक कर सकते हो, या उनको ईमेल सेंड कर सकते हो। वहाँ पे उस ऑप्शन को इस्तेमाल करो, ईमेल करो, चाहे आपको थोड़ा लेट रिस्पॉन्स आ रहा है बट एटलीस्ट आपके डाउट्स तो क्लियर हो जाएंगे ना। तो इतना ही मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। सो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।